चलो आप जल्दी से खा लो इसे। पर मम्मा, ये तो बहुत थोड़ी सी है, अगर मैं ये खा लूंगी तो फिर आप क्या खाओगी? अरे मेरा छोड़ो, मेरा पेट भरा हुआ है, मैंने तो दाल बनते हुए ही खा ली थी, अब बस ये तुम खा लो। नहीं मम्मा, मुझे पता है कि कल रात से आपने कुछ नहीं खाया, ये आप खा लो ना, मेरा तो वैसे भी पेट भरा हुआ है।
इस तरह वे माँ बेटी एक दूसरे को भोजन दे रही थी, क्योंकि वे परिवार बहुत ज्यादा ही गरीब था। उनके घर में भोजन की बहुत ही किल्लत थी। यही सब हो रहा था कि तभी दरवाजे पे कोई आता है।
अरे खोलो बेटी, मैं बूढ़ा उल्लू हूँ, मुझे कुछ दे दो, बहुत भूखा हूँ मैं कल से।
उस बूढ़े उल्लू की ये बात सुनकर सोनू चिड़िया फौरन से उसे अपने घर में ले आती है।
उल्लू अंकल, आपको बहुत भूख लगी है ना, ये ले, ये भोजन खा ले जल्दी से। पर बेटा, मम्मा मम्मा आप ही तो कहती हो ना कि हमें हमेशा दूसरों की मदद करनी चाहिए, तो बस मैं भी उल्लू अंकल की मदद कर रही हूँ।
वे बूढ़ा उल्लू तो वाकई में बहुत ज्यादा ही भूखा था। वे जल्दी जल्दी वे सारा भोजन खाने लगता है।
अरे वाह, मजा आ गया भोजन खाकर तो। तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया बेटी। अच्छा चलो अब मैं चलता हूँ।
ये कहकर वे बूढ़ा उल्लू वहाँ से चला जाता है। दोस्तों, अगर आप सबने इस कहानी को अभी तक लाइक नहीं किया तो जल्दी से कर लें, क्योंकि ये कहानी आगे और भी ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है।
सोनू चिड़िया, वाकई में आज मुझे बहुत ज्यादा खुशी हुई कि तुमने उस उल्लू की इतनी मदद की। अरे मम्मा, ये क्या, ये उल्लू अंकल तो अपनी सामान की पोटली यहाँ घर पर ही भूल गए। मैं जाती हूँ, वो अभी ज्यादा दूर नहीं गए होंगे, मैं उनका ये सामान उन्हें लौटा कर आती हूँ।
सोनू चिड़िया तो भागी भागी उस उल्लू का सामान लौटाने उसके पीछे जाती है।
अरे रुक जाए, रुक जाए उल्लू अंकल, अपना सामान तो लेकर जाएं।
वे उल्लू तो रुकने का नाम ही नहीं ले रहा था और वे उड़ता उड़ता काफी दूर आ गया था और फिर वे एक जगह पर आकर बैठ जाता है। फिर सोनू चिड़िया भी उसका पीछा करते करते उसे उसका सामान लौटाने आती है।
हाँ, उल्लू अंकल, उल्लू अंकल, आपने तो आज मुझे थका ही दिया। मैं आपको कब से आवाज़ें दे रही थी, पर शायद आपको मेरी आवाज़ सुनाई नहीं दी। अरे हाँ, ये तो मैं भूल ही गया था। चलो अच्छा हुआ कि तुम यहाँ पर आ गई।
ये सब तो एक साजिश थी। वे बूढ़ा उल्लू पेड़ से लटकी हुई रस्सी को जोर से खींचता है और तभी एक बड़ा सा जाल आकर सोनू चिड़िया के ऊपर गिर जाता है।
अरे मुझे बाहर निकालो, मुझे बाहर निकालो यहाँ से, ये जाल मेरे ऊपर कहाँ से आकर गिर गया? बेवकूफ चिड़िया, अभी तक नहीं समझी कि ये सारा कुछ मेरा किया हुआ है। मैं जानबूझकर अपनी पोटली तुम्हारे घर पर भूल आया था ताकि तुम मुझे यहाँ पर मेरा सामान देने आओ और मैं तुम्हें पकड़ लूं।
फिर वे बूढ़ा उल्लू सोनू चिड़िया को पकड़कर अपने साथ ले जाता है।
अब तो रात हो जाती है। सोनू चिड़िया के अब तक घर वापस न आने की वजह से मीनू चिड़िया तो अब बहुत ज्यादा परेशान हो गई थी।
हाय रे, रात हो गई, पर ये सोनू चिड़िया अब तक उस उल्लू का सामान लौटाकर वापस क्यों नहीं आई? मुझे तो बहुत चिंता हो रही है, कहीं ऐसा तो नहीं कि सोनू चिड़िया रास्ता भटक गई हो। अरे ये इतनी रात को किसका फोन है?
फिर मीनू चिड़िया फोन उठाती है और बात करती है।
चिड़िया बताओ मैं कौन हूँ, पहचाना मुझे कि मैं कौन बोल रही हूँ? अरे हाँ, ये तो कोई जानी पहचानी आवाज लग रही है। देखिए आप जो भी हैं मुझे बता दें, पहले ही मैं बहुत ज्यादा परेशान हूँ। बाजू चील बात कर रही हूँ मैं, तुम पक्षियों की पक्की दुश्मन। फोन रखो बाजू चील, मुझे तुमसे कोई बात नहीं करनी। कोई बात नहीं, अगर मुझसे बात नहीं करनी तो ना करो, पर अपनी बेटी से तो कर लो। मम्मा मम्मा मुझे बचा लो, मुझे बचा लो, इस चील ने मुझे पकड़ लिया है। सोनू चिड़िया तुम वहाँ। हाय रे बाजू चील, छोड़ दो मेरी बेटी को, उसने क्या बिगाड़ा है तुम्हारा?